Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome back to Asma Biology Academy. In this video, I am going to discuss how to write a project proposal. So let's get started. Basically project proposal में आप बताते हैं कि आपका project क्या है, आप अपने project में क्या करना चाहते हैं, why those objectives are important, यानी कि उसके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो उसकी स्कोप है, उसकी क्या इम्पोर्टेंस है और आप किस तरह जो है वो इन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करेंगे, किस तरह आप अपने project को कंप्लीट करेंगे। ठीक है, आपका project जो है वो यूनिक होना चाहिए, वो किसी दूसरे के project की कॉपी नहीं होना चाहिए। ठीक है, इसके कुछ स्टेप्स हैं, हम इन स्टेप्स को डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले है जी introduction. Briefly introduce your project idea. आपने अपने project के आइडिया को ब्रीफली इंट्रोड्यूस करना है। फॉर एग्जांपल, अगर मेरा आइडिया है कि मैंने इंसुलिन की प्रोडक्शन करनी है, क्योंकि डायबिटीज़ के पेशेंट्स जो हैं उनकी तादाद भी डे बाय डे इंक्रीज़ हो रही है और जो इसकी मेडिसिन है लाइक इंसुलिन, उसकी प्राइस भी जो है वो साथ साथ इंक्रीज़ हो रही है। ठीक है, तो मैं इस तरह की मेडिसिन बनाना चाहती हूँ, मैं इस तरह की इंसुलिन प्रोड्यूस करना चाहती हूँ जो कि पेशेंट्स के लिए कॉस्टली ना हो। तो ये मेरा आइडिया है। मैंने इंट्रोडक्शन में ये बताना है कि मैं इंसुलिन की प्रोडक्शन करना चाहती हूँ। ठीक है, नेक्स्ट है जी ऑब्जेक्टिव। जो ऑब्जेक्टिव है ना project का, ये आपने बड़े ही प्रिसाइज और कंसाइज मैनर में बताना है। ठीक है, दो से तीन लाइन से ये एक्सीड ना हो। देखिए, मेरा आइडिया था कि मैंने इंसुलिन बनानी है, ठीक है, उसकी ऑब्जेक्टिव क्या है, उसका मकसद क्या है, ताकि गरीब पेशेंट जो कि इतनी कॉस्टली इंसुलिन जो आजकल मार्केट में अवेलेबल है उससे बाय नहीं कर सकते, वो उस इंसुलिन को बाय कर सकें जो कि इतनी कॉस्टली ना हो। तो ये ऑब्जेक्टिव है कि मैं ऐसी इंसुलिन प्रोड्यूस करना चाहती हूँ जो इतनी कॉस्टली ना हो। थर्ड है जी प्रॉब्लम डिस्क्रिप्शन। proposal में हमने बेसिकली तीन चीज़ों को बताना होता है। सबसे पहले है व्हाट, कि मेरा आइडिया क्या है, वाई, ये क्यों है, एंड how, मैं इसे किस तरह करूँगी। ठीक है, तो जो प्रॉब्लम डिस्क्रिप्शन वाला पोर्शन है इसमें आपने पहले दो क्वेश्चंस को आंसर करना है, what and Y, कि मेरा आइडिया क्या है, मैंने इंसुलिन बनानी है, वाई क्यों है, क्योंकि इंसुलिन जो है वो अब बहुत ज़्यादा मार्केट में कॉस्टली होती जा रही है, तो मैं इस तरह की इंसुलिन बनाना चाहती हूँ जो कि गरीब पेशेंट जो है वो अफोर्ड कर सकें। फोर्थ है जी मेथोडोलॉजी। मेथोडोलॉजी में मैंने बताना है हाउ, यानी अब मैंने ये तो कह दिया मैंने इंसुलिन बनानी है, अब किस तरह बनानी है।
फॉर एग्जांपल एक project चल रहा है, उसमें उन्होंने क्या किया कि उन्होंने ना पहले तो अभी तो बैक्टीरिया यूज़ हो रहा है ना, उन्होंने यीस्ट में जो है वो इंसुलिन प्रोडक्शन वाला जीन भी इंसर्ट किया है और साथ जो है वो बैक्टीरिया रेजिस्टेंस वाला जीन भी इंसर्ट किया है, ठीक है। तो मैं बताऊंगी, अगर फॉर एग्जांपल ये project मेरा है तो मैं बताऊंगी कि मैंने जो है ये दो जीन्स इंसर्ट किए हैं और जो है ना मैं अब इससे यीस्ट में जो है इंसुलिन की प्रोडक्शन करना चाहती हूँ। Project स्कोप में मैंने बताना है कि अगर मेरा ये project कंप्लीट हो जाता है तो इसकी क्या स्कोप होगी, इसका क्या फ़ायदा होगा, और आपके project को इम्पोर्टेंस उसकी स्कोप की बेस पे ही मिलती है, ठीक है। Like अगर मैं इंसुलिन की ही एग्जांपल को रिलेट करती हूँ, इसमें मैंने बताना है कि भाई मैं इंसुलिन बना रही हूँ, इसकी ये स्कोप है कि अगर मार्केट में आ जाती है तो गरीब पेशेंट इसको इजीली ले सकेंगे, इसकी जो क्वालिटी है वो दूसरी इंसुलिन से ज़्यादा अच्छी होगी, ये थोड़ी क्वांटिटी में जो है वो आपकी शुगर लेवल को कंट्रोल कर सकेगी, सो ऑन। सिक्स है जी फिजिबिलिटी स्टडी। इसमें हमने बताना है कि ये जो काम हम कर रहे हैं ये विद इन टाइम कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। जो हमें रिसोर्सेज चाहिए क्या वो हमें मिल जाएंगी, जो इसमें रिस्क आएंगे क्या हम उनको टैकल कर सकेंगे, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर मैं फिंगर प्रिंटिंग का project लेकर चल रही हूँ, ठीक है, तो क्या मेरे पास फिंगर प्रिंटिंग डिटेक्शन वाली मशीन है, क्या मेरे पास अगर मैं इंसुलिन यीस्ट से प्रोड्यूस करना चाहती हूँ तो क्या मेरे पास यीस्ट है, ठीक है। इसमें हमने रिस्क बताने होते हैं और रिसोर्स रिक्वायरमेंट किसके लिए क्या क्या हमें चीज़ें चाहिए ये बताना होता है, ठीक है। सॉल्यूशन एप्लीकेशन एरियाज में आपने बताना होता है कि ये जो project है इसकी क्या क्या इसकी वैल्यूज़ हैं, ठीक है, ये किस इंडस्ट्री में किस तरह यूज़ होगी। Like अगर कोई ऐसी एप्लीकेशन आप बना रहे हैं जो कि हॉस्पिटल में हेल्पफुल होगी, Like इंसुलिन हॉस्पिटल में हेल्पफुल होगी, तो ये इसकी डोमेन है मेडिकल, ठीक है। तो मैं ये बताऊंगी कि ये जो है वो मेडिकल डोमेन में है और किस तरह वो टारगेट डोमेन जो है इससे बेनिफिट हासिल करेगी। अगर इंसुलिन प्रोड्यूस हो जाएगी तो किस तरह हॉस्पिटल वाले जो हैं वो इससे फ़ायदा उठाएंगे, तो किस तरह जो है वो हेल्थ डिपार्टमेंट को इससे फ़ायदा पहुंचेगा। एट है जी टूल्स एंड टेक्नोलॉजी। इसमें आपने बताने हैं कि क्या क्या टूल्स आपको रिक्वायर हैं, Like इंसुलिन प्रोडक्शन के लिए यीस्ट में हमारे पास वेक्टर होने चाहिए जीन इंसर्शन के लिए, और रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स होने चाहिए जीन कटिंग के लिए, like so on and so on. Eight है जी expertise of the team members. For example अगर तीन लोग काम कर रहे हैं तो उनकी एक्सपर्टाइज बताना है। कोई ग्रुप में वर्क कर रहा है, ठीक है, वो जो है वो डॉक्टर हैं, एक जो है वो कॉमन मैन है, उसके पास कोई डिग्री नहीं है, तो उनकी एक्सपर्टाइज बताना है कि ये डॉक्टर हैं, ये काम कर सकते हैं, इनके पास नॉलेज है, इस बंदे के पास क्या नॉलेज है, ठीक है, इस तरह। माइलस्टोन्स में आपने वो जो आपको उसके लिए टास्क रिक्वायर है कि इसके लिए पहले ये काम करना है फिर ये करना है, इस तरह वो सारा बताएंगे, ठीक है।
और रेफरेंसेस में आपने वो सारी रेफरेंसेस देनी है जहाँ जहाँ से आपने हेल्प ली है, किसी बुक से ली है, किसी वेबसाइट से ली है, ठीक है, किसी डॉक्यूमेंट से ली है, आपने उसकी रेफरेंस देनी है कि मैंने जो है मैंने यहाँ से इस चीज़ में हेल्प ली है, ठीक है। सो ये था जी आज का हमारा लेक्चर। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप comment section में पूछ सकते हैं। Thank you so much for watching my YouTube channel. अल्लाह हाफिज़।